यूटूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम आपको बतलाएंगे कि जैसे कोई जो नॉर्मल आदमी होता है जैसे कि मज़ूर टायर का आदमी होता है या मिडिल करास का आदमी होता है तो वो जब अमीरों के घर में जाता है तो वो इस तरह से टायल जब देखता हुआ है लेकिन हमारे पास कभी भी इतना पैसा नहीं हुआ कि हम अपने घर में इस तरह की टाइल लगवा पाएं तो दोस्तों मैं आपको एक ऐसा आइडिया बताऊंगा कि एक मजदूर आग्मी एक मिडिल कलास का आग्मी भी अपने घर में कमरे में बातरूम में कीचेन में कहीं पर भी ताइल लगवा सकता है मैं आइडिया आपको बते रहा हूं कि जैसे आप को आपने देखां हो जहां से घा भी लूपर भी वह मिलता है वही से इसको sample का piece कहते हैं, जब company tile बनाती है, तो क्या करती है, distributor के हाँ या दुकानों में, सबसे पहले मुफ्त वो sample बेजती है, कि ग्राहक को इस तरह से सेंपल दिखा करके आप संपला करना है। तो वो जो सेंपल का फीत कर दिस्टिटीटर को देती है company जअ दुकान दुकन-दारों को देती है तो वो मुफ्त में देती है, वो देखिया, ऐसे देती है, जैसे मनने जाए कि यह टायल कंपणी बनाई, तो इसका एक पीस डिस्टिबुटर के हाँ या दुकान में सेंपल में आ जाएगा, फिर यह भी बनाया तो यह इसका भी दे दिया, इसी तरह से देखिए, यह पीस जो दुकानदारों को कमपणी मुफ्त में देती है, यह देखिये, जब यह टायल, मतलब चलते चलते जब यह एंड में बंद हो जाता है, तो इसका सेंपल कोई काम का नहीं होता है, यह देखिये, यह सब सेंपल कोई काम का नहीं होता है, तो एक एक पीस का सेंपल है, वो दु यह चाहिए बिल्कुल सेम वही हो गाए देखिए सिर्फ एक कलर کا एक क्या है अलग अलग कलर का मिलेगा तो वह आपके मिल्सकोर करने का होता है कि वो कैसे सेट करें जो की एक एक पीसका भी इस तरह से सेट कर देगा तो बिल्कुल जैसे जो सिंपल टायल लगा उससे भी अच्छा लगेगा जैसा कि मैंने अब दिखा रहा हूं कि उसी में सेट किया गया यह देखिए यह जैसे हमने बहुत सारा पेटी खरीद के लाएते सेट किया यह देखिए इधर भी है और इधर भी देखिए यह सारे यह देखिए यह सारा हम ने सेट किया है उसी हिसाब से जैसे मैंने 10 रुपे का parenthस टायल लाया है और उसको मैंने की अब लगने के बाद यह बिलकुल ऐसा नहीं लगे गा कि हान यह रिडेक्श excited मल है या टूटा हूआ माल है या कषपीज माल है ऐसा नहीं है तो यह सिर्फ 10 रुपे में ही आपका टायल मिल जाएगा टायल के दुकान में है इसे बाद आपको यह कहना है यह इसका एक प्रेट बतलाना चाहता हूँ कि यह बातरूम है इसके जो लंबाई है वह 8 पूट है और चवड़ाई तीन फूट है, तो इसमें पीस कितने लगें, वो मैं आपको बतलाना चाहता हूं, देखें, एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, मतलब इस बातरूम में जो दर्वाजा छोड़ करके बारा पीस लगी है एक लाइन में, तो आप पांट फूट अगर टाइल लगवाना चाहते हैं, तो सोच लिजे कि ये आठ बाई तीन का बातरूम में आपका जो है, बारा पचे साथ, सिर्फ इस साथ पीस टाइल लगेगी, साथ पीस जो टाइल है, उसकी कीमत कितनी होगी, तो केबल 600 उर्पिया, 600 उर्पिया मतलब 600 उर्पिया, 800 उर्पिया, 64 सो लगा है, और 800 का सिमेंट, तो 14 सो लुगा, अब जो मिस्तिरी लगाने का मज़्दूरी है, उसका तो वो और 500 लेवर का होगा, आठ पांच तेरा सो लपिया जो होगा, वो लेवर और मिस्तिरी दोनों का चार्ज होगा, तो दोस्तों कि चुना होगे आपका 600 और 814, 14 और 13, मतलब 14, 13, 27 रप्यार, 27 रप्यार, अब और जैसे इसमें यह जो दर्च होगी इसमें भाइट सिमेंट बढ़ा जाए गए, देखिए, जैसे यह टैल लगाए, यह टैल लगाए, तो दोनों के जो जो दर्च होता है, उसमें सिमेंट कर इसमें 2-300 रप्यार, अगर और भी पलस कर देते हैं, तब भी यह जो बात्रूम है, आठ वाई, तीन का जो बात्रूम है, ट्वाइलेट बात्रूम अटैस यह बना गया है, इसमें समझ दे आपको कि 3,000 रप्या में आपका सुंदर सा टायल लग जाएगा, जो कि आप मजदूरों के लिए या मिडिल क्लास के लिए इस खास कर देंगे, या मिडिल क्लास के आदम से वीडियो बनाया हूँ, कि ताकि कोई गरीब आदमी के भी घर में भी टायल लग जाए, क्योंकि उसे आइडिया कोई देने वाला नहीं होता है, इसलिए मैं आपको आपको पताया कि केबल 3,000 रुपया में ही आपका बात्रूम में टायल लग जाएगा, तो दोस्तों यह हमारे वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा था हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अपने दोस्तों को भी सेर कीजि थाएब की खीडियो की उाच